हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BASIC KNOWLEDGE में। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप सभी मस्त है, स्वस्थ हैं और पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का वीडियो class 9 के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो जो 21 तारीख को मैथ का एग्जाम देने जाने वाले हैं और 40 में 40 फोड़ने वाले हैं। जी हाँ, आज हम लोग दोस्तों जितना सारा आप लोग का 2 नंबर का सवाल है, यानी कि 5 सवाल इसमें बनाना पड़ेगा, 10 नंबर अगर आप इस वीडियो को देख ले तो 10 नंबर आप पॉकेट में भरकर घर ले आओगे, दैट इज माई गारंटी. बस समझ लो यार, वक्त है, जज्बा भी आप लोगों में, बस पढ़ लो, ठीक है। और चैनल पर पहली बार है तो Subscribe जरूर कर लेना इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए और अपने एग्जाम की तैयारी में धमाका मचाने के लिए, चार चांद मचाने के लिए, ठीक है। और दोस्तों आप सभी का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा है सर महादानव वीडियो लाए, तो दोस्तों वो भी आएगा महादानव वीडियो आई थिंक कल शाम तक मैं अपलोड कर दूंगा, परसों पूरा दिन देखिएगा, उसके बाद वाला दिन देखिएगा, ठीक है। देखता हूँ अपलोड कर दूंगा महादानव वीडियो कल ही। तो बस यार सभी को शेयर करना, और अभी तक मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो Description में उसका भी लिंक दिया है, जल्दी से वहाँ ज्वाइन हो जाइए आप लोग, ठीक है। फिर एग्जाम के बाद हम लोग वहाँ भी बात करेंगे आप लोगों से live face to face contact connect होके। तो चलिए शुरू करते हैं। और बिल्कुल 2 नंबर वाला सवाल अगर आप इसको पढ़ लोगे तो इससे बाहर कुछ नहीं पूछेगा, बिल्कुल सही है दोस्तों, मतलब इसी प्रकार के क्वेश्चंस आप लोग एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। और ये बिल्कुल वायरल क्वेश्चंस है और ये सारे सवाल एग्जाम आप लोग देखने को जरूर, मतलब इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोग इसी प्रकार के देखने को मिलेंगे, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में भिड़ेंगे। चलिए दोस्तों शानदार तरीके से, जानदार तरीके से शुरुआत करते हैं। तो पहला सवाल दोस्तों हम लोग चतुर्भुज का निकलकर सामने आता है। हालांकि मैंने ये चैप्टर आप लोग पढ़ने से मना किया है क्योंकि आप लोग इस चैप्टर को स्किप भी करोगे तो भी आप 40 में 40 फोड़ सकते हो। पहले वाला वीडियो देख लेना कैसे क्यों। तो पहला सवाल हम लोग का, एक चतुर्भुज के 3 कोण 110 डिग्री, 70 डिग्री और 90 डिग्री है, ठीक है। इसका चौथा कोण ज्ञात करना है, यानी कि फोर्थ एंगल इसका निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? देखिए हमको 3 कोण पता है, ठीक है। ये हो गया पहला कोण, ये दूसरा कोण, ये तीसरा कोण, ओके। अब यहां हम लोग चौथा कोण, आपको पता है कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है, तो बोलेंगे सर 360 डिग्री होता है। तो मैंने वही लिखा है, क्योंकि चतुर्भुज के बिल्कुल एग्जाम में भी इसी प्रकार का लिखना है आप लोग को, चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 डिग्री होता है, नीचे दे देना है चूंकि, ठीक है। अब क्या चार तीन कोण क्या क्या दिया आप लोग देख लिए, 110 डिग्री दिया है, 70 डिग्री दिया है, प्लस 90 डिग्री दिया है, और प्लस क्या हो जाएगा एक्स, ठीक है। एक्स क्या मैंने मान लिया चौथा कोण एक्स है, यहाँ पर एक लाइन अगर लिखना चाहोगे तो लिख सकते हो क्या कि माना चौथा कोण बराबर एक्स, ठीक है। चलो हो गया। अब जोड़ो सबको, इस सबको जोड़ के 270 डिग्री आ जाएगा, लिख दिया मैंने प्लस एक्स, अब बराबर 360 डिग्री, तो एक्स बराबर 360 और इधर 70 है, दो दो सत्तर उधर क्या हो जाएगा माइनस दो सौ सत्तर हो जाएगा, माइनस कर दोगे 90 डिग्री, फटाफट से आप लोग आंसर हो जाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन 2 नंबर देखो क्या बोल रहा है कि आकृति में जो फिगर नीचे मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं अभी, ठीक है, कोण बीओसी है 60 डिग्री, तो बीएससी का मान निकालना है। देखो ये जो फिगर आप लोगों को दिख रहा है ना, ये बीओसी का वैल्यू दे दिया, ये वाला बीओसी है, इसका दे दिया 140, तो ये वाला निकालना है। मैंने ये तो आप लोगों को बता दिया है कि अगर किसी चाप से, एक चाप से वृत्त पर कहीं वृत्त केंद्र पर जो कोण खींचा गया है, बाकी कहीं भी जो कोण खींचा जाएगा, कहीं भी, मतलब मैं कहीं भी बोल रहा हूं, ठीक है, इस कोण का क्या होगा, इस कोण का क्या होगा, आधा होगा, ठीक है। उसी प्रकार यहाँ कहीं भी खींचा गया इस चाप से इस, तो ये क्या होगा 140, तो ये 70 डिग्री। तो कैसे बनाएंगे, देखो कैसे बनाएंगे। मैंने लिखा चूंकि कोण बीओसी बराबर 140 डिग्री, इसलिए बीएसी क्या हो जाएगा, कोण बीएसी बीओसी का आधा हो जाएगा, इसलिए 140 बटे दो बराबर 70। ये दोस्तों थ्योरम है, प्रूफ कर मैं आप कराऊंगा, इसमें वृत्त वाला प्रूफ है, वृत्त वाला एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए, ठीक है ना, इसलिए मैं जितना बता रहा हूँ उतना देख लो। अगला सवाल है एक दी हुई रचना। दोस्तों रचना का वीडियो मैं कल अपलोड कर रहा हूँ, आप लोग उसको देख लेना, ठीक है। अभी मैं स्किप कर रहा हूँ इसमें। चार नंबर, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी भुजाएं अठारह सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, बयालीस सेंटीमीटर। बहुत आसान सवाल है, ये है हीरोन का सूत्र। काफी बढ़िया बढ़िया सवाल इससे आएगा और छोड़िएगा नहीं आप लोग, पहले ही बता रहा हूं मैं, ठीक है, छोड़ना नहीं आप लोग को। तीनों भुजा क्या क्या दिया, एक मिनट, पांच नंबर सवाल, चार नंबर सवाल ना, एक मिनट, चार नंबर सवाल का आपका यहाँ पर सॉल्यूशन नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को जस्ट थोड़ा सा हिंट देता हूँ। देखो यहाँ पर देखो क्या दिया है, ए बराबर पहला भुजा है, ए बराबर कितना अठारह सेंटीमीटर लिख दिया मैंने, बी बराबर कितना तो दस सेंटीमीटर लिख दिया मैंने, सी बराबर क्या तो बयालीस सेंटीमीटर ये भी लिख दिया मैंने। कोई दिक्कत? आपको त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या चाहिए, सबसे पहले एस चाहिए, तो एस बराबर हो जाएगा A plus B plus C बटा में टू, ठीक है। आपको ये मैं एक मैं होमवर्क दूंगा, क्योंकि आज जो हम लोग का दोस्तों लाइव क्लास चला था सुबह अनअकैडमी पर, वहां पर अगर आप लोग देखोगे तो ये सब बिल्कुल धुआं धुआं हो गया था, बिल्कुल पानी बन गया आप लोग के लिए। इसलिए कहता हूँ आप लोग मुझे से अनअकैडमी में जुड़ सकते हो, ठीक है। Description में लिंक दे दूंगा, वहां से आप लोग ज्वाइन हो जाना। तो ये चीज़ है यहाँ पर। और आप लोग क्या करोगे, यहाँ से एस निकाल लोगे, उसके बाद एस जो आएगा बस उसका सिंपल सा त्रिभुज का क्षेत्रफल लगा दोगे, under root S into S minus A into S minus B into S minus C, S minus A into S minus B और इंटू एस माइनस सी, बस फॉर्मूला लगाओगे आंसर आप लोग आ जाएगा। कमेंट में सभी लोग आंसर कमेंट जरूर करेंगे, मैं ये होमवर्क देता हूँ आप लोगों को। अगला सवाल है आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। तो माध्य तो बहुत ही आसान है, बच्चा वाला जो नंबर दिया लिख लो, दस सात तेरह बीस पंद्रह, ठीक है। माध्य बराबर होता है सभी प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या, यहाँ पर संख्या होगा, ठीक है, प्रेक्षणों की कुल संख्या, बस सभी को जोड़ दो, दस प्लस सात प्लस तेरह प्लस बीस प्लस पंद्रह बटे में क्या पाँच, तो टोटल जोड़ के पैंसठ बटे पाँच, तेरह बार में कट जाएगा, आंसर आ जाएगा। ये जितना दो नंबर वाला सवाल है सभी कुछ इसी के अंडर में आएगा, इसी प्रकार के पूछ जाएंगे, ठीक है। अगर आप छोड़ दोगे तो फिर याद अपना सपना तोड़ दोगे। छह नंबर देखो, बहुलक ज्ञात कीजिए। तो सबसे ज्यादा बार क्या है, तो सबसे ज्यादा एक बार आप गिन लेना, नौ सबसे ज्यादा बार आया है तो नौ इसका बहुलक हो जाएगा, ठीक है। एक क्रिकेट मैच में खेली गई बल्लेबाज चालीस गेंदों में से दस बार चौका मारती है, चौका न मारे जाने की प्रायिकता। हालांकि ये सवाल मैंने कल भी बताया था, चलिए फिर से एक बार रिवीजन कर लीजिए आप लोग। कुल गेंदों की संख्या चालीस गेंद खेल रहा है तो लिख दिया कुल गेंदों की संख्या चालीस। चौका मारने की संख्या कितना बार मार रहा है, दस बार मार रहा है। कितना बार नहीं मार रहा है तो चालीस में से दस घटा देना तीस आ जाएगा। ऐसे कि कल बताया था मैं, चौका नहीं मारे जाने की प्रायिकता क्या हो जाएगा, कितना बार नहीं मारा तीस बार बटे कुल कितना चालीस, और तीस बटे चालीस यानी तीन बटे चालीस का आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, यहाँ देखो फिर से चतुर्भुज वाला वही सवाल है, किसका चौथा कोण ज्ञात कीजिए। तो चलो देख लो इसको कैसे बनाए, इसी प्रकार लिख दिया यहाँ पर, माना चौथा कोण क्या मान लिए, एक्स मान लिए, ठीक है। और हम लोग जानते हैं कि चतुर्भुज के चारों कोणों का योग बराबर एक कितना होता है, 360 डिग्री होता है, तो वो भी लिख दिया। तो सभी को जोड़ दिया, एक सौ प्लस अंठानवे प्लस बिरानवे प्लस एक्स बराबर तीन सौ साठ, जोड़ के दो सौ नब्बे आ जाएगा, उधर जाके माइनस कर देना, घटाव करके सत्तर डिग्री आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा जवाब है। अगला सवाल है दोस्तों दो नंबर की आकृति में यदि कोण ए ओ बी बराबर साठ डिग्री है तो ए सी बी ज्ञात कीजिए। देखो ए ओ बी बराबर साठ डिग्री है तो ए सी बी निकालना है, ठीक है। मुझे ये देख के तो साठ डिग्री लग नहीं रहा है, चलो रहने दो, क्या दिक्कत है, साठ मिला है, ये निकालना है, उसका आधा कर दो, कितना साठ बटे दो मतलब तीस डिग्री आ जाएगा। कितना आसान, मैंने पहले वाला क्वेश्चन बताया था, उस प्रकार से बना लोगे, बस हो गया। और रचना वाला तो मैं बता दूंगा अलग वीडियो में, चिंता मत करो। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर चार नंबर, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है जिसकी भुजाएं दिया हुआ है। चलिए अब आ गया है, इसको एक बार हम बना के दिखा देते हैं। देखो तीन भुजाएं दिया हुआ है, क्या क्या, ए बराबर तीन सेंटीमीटर, बी बराबर चार सेंटीमीटर, सी बराबर पांच सेंटीमीटर। जो सुबह वाला मेरा क्लास देखे हैं अनअकैडमी ऐप, अनअकैडमी ऐप पर, वहाँ तो लोग धुआं धुआं कर देंगे लोग। तो सबको जोड़ के दो से भाग देना, एस बराबर क्या होगा, A plus B plus C बटे टू, एस के ए कितना है तीन, बी कितना है चार, सी कितना है पाँच, सभी को जोड़ के बटा में टू, बारह बटे टू हो जाएगा, कट के आ जाएगा छः सेंटीमीटर आंसर। त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए दोस्तों हम लोग का होता है under root S into S minus A into S minus B into S minus C होता है, ठीक है, ये आपको पता है। तो क्या करेंगे हम लोग, एस का जो वैल्यू है बस आप बैठाओ, ए का जो वैल्यू है वो आप बैठाओ, और बी का सी का जो जो वैल्यू है सबको बैठा दो, समझ गए। तो बस under root S into S minus A यानी छः इंटू छः माइनस तीन इंटू छः माइनस चार इंटू छः माइनस पाँच, बस ए बी सी का वैल्यू बढ़ा देना, एस का वैल्यू बढ़ा देना, छः में तीन गया तो तीन, छः में चार गया तो दो, छः में बच गया तो एक। सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए दो नंबर में दे रहा है ये। छः को तोड़ के लिख सकते हो, देखो तोड़ के कैसे लिखोगे, छः को हम लोग नहीं तोड़ सकते, दो गुना तीन छः हो जाए। इसी प्रकार आप लोग तोड़ के सबको लिखना, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पर सिर्फ छः ही तोड़ाएगा तो दो गुना तीन लिख दिए, तीन की जगह पर तीन लिख दिए, दो की जगह पर दो लिख दिए, और एक की जगह बेचारा एक है। दो को तीन में से एक को तीन बाहर हो जाएगा, दो को दो में से एक को दो बाहर हो जाएगा, तो दो गुना तीन कितना हो जाएगा, छह सेंटीमीटर स्क्वायर। जी हाँ। अगला सवाल देखो, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्याओं, प्रथम पांच प्राकृतिक संख्या, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, एक मिनट सवाल तो देख लो पहले। प्रथम पांच प्राकृतिक संख्या को माध्य निकालना है, तो बस लिख लो पहले प्रथम पांच प्राकृतिक संख्या क्या क्या है, एक दो तीन चार पांच। प्राकृतिक संख्या मतलब दोस्तों जो जीरो से स्टार्टिंग नहीं होता है, अब बोल सर क्या बोल दी, जीरो से होता है क्या? नहीं भाई साहब, जो एक से शुरू होता है। प्राकृतिक संख्या मतलब ऐसी संख्या जो एक से शुरू होती है और आगे बढ़ती है। तो बस एक दो तीन चार पाँच, प्रथम पाँच हो गया। माध्य निकालना है, सभी प्रेक्षणों का योग बटे कुल प्रेक्षणों की प्रेक्षणों की कुल संख्या, सभी को जोड़ दो बटे पाँच कर दो, तो पंद्रह बटे पाँच हो जाएगा, कट के तीन आंसर आ जाएगा। समझ गए। अगला सवाल है सात नंबर, एक क्रिकेट मैच में एक महिला बल्लेबाज द्वारा खेली गई तीस गेंदों में छह बार चौका मारती है, ठीक है, चौका मारे जाने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। ये देखिए, ये रहा सवाल प्रायिकता वाला, जैसे मैंने पहले वाला क्वेश्चन बताया उसी प्रकार का है।
तीस गेंद खेलती है भैया, छह बार वो चौका मार देते, मार देते, इतना दम है उसमें, तो कितना बार चौका मारते इसकी प्रायिकता निकालना है। सिंपल सा क्वेश्चन है, कुल गेंद कितना तीस, चौका मारे जाने की संख्या कितना छः, तो प्रायिकता उसी का निकालना है, किसका, चौका मारे जाने का। इससे पहले क्या निकालना था, चौका नहीं मारे जाने का, इसलिए हम चौका नहीं मारे जाने की संख्या निकाल रहे थे, क्योंकि उसका कुछ जरूरत ही नहीं तो क्यों निकालेंगे हम। तो चौका मारे जाने की संख्या, मारे जाने की प्रायिकता क्या हो जाएगा, चौका मारे जाने की संख्या या बटे कुल गेंदों की संख्या, मतलब चौका मारने की संख्या बटे कुल गेंदों की संख्या हो गया। चौका मारने की संख्या छह बटे कुल गेंदों की संख्या तीस, छह बटा तीस यानी कि एक बटा पांच आपका आंसर हो जाएगा। Got it. नेक्स्ट देखिए दोस्तों हम लोग क्या है कि एक चतुर्भुज के कोण इस अनुपात में है, इस चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो बस मैंने कहा जब भी अनुपात में रहेगा उसको x मान लेना है। तो क्या मान लिया मैंने, चारों भुजाओं को x मान लिया, थ्री एक्स, पांच एक्स, नौ एक्स और तेरह एक्स, क्योंकि अनुपात में था तीन अनुपात पांच अनुपात नौ अनुपात तेरह, तो सबको x में मान लिया। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है, ये हमको पता है, बिल्कुल पता है। तो सभी को जोड़ना, तीन एक्स प्लस पांच एक्स प्लस नौ एक्स प्लस तेरह एक्स और बराबर तीन सौ साठ डिग्री। कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि होता है तीन सौ साठ डिग्री, तो लिखेंगे ना भैया। तीस एक्स बराबर तीन सौ साठ, तो एक्स बराबर तीन सौ साठ बटे में तीन, काट देना, एक्स बराबर बारह बार में कट जाएगा, बारह आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो तीन एक्स बराबर क्या होगा, तीन गुने बारह, क्योंकि हमको निकालना है तीन एक्स ना, तो तीन और एक्स का कितना बारह, तो तीन गुने बारह हो जाएगा। पाँच एक्स पाँच गुने बारह, नौ एक्स नौ गुने बारह और तेरह एक्स तेरह गुने बारह हो जाएगा। बस बारह तेरह कितना हो जाएगा, छत्तीस, पाँच गुने एक्स बारह पचास साठ और बारह नाम एक सौ आठ और तेरह बारह एक सौ छप्पन। ये आपका चारों भुजाएं हो गया। ठीक है, सॉरी चारों भुजाएं बोल रहे हैं, चारों कोण निकल गया। ठीक है, अब आगे हम लोग को दूसरा सवाल देख लो, क्या बोला है कि नीचे दी गई केंद्र में वृत्त पर तीन बिंदु ए बी सी इस प्रकार है कि बी ओ सी तीस डिग्री है तो कोण ए ओ बी साठ डिग्री है तथा ए ओ बी साठ डिग्री है तो चाप ए बी सी के अतिरिक्त बिंदु डी पर एक बिंदु है, वृत्त पर डी एक बिंदु है तो ए डी सी। चलो फिगर देख लो, समझ में आ जाएगा। आपको निकालना क्या है इसमें, ए डी सी निकालना है। ए डी सी कहाँ है दोस्त, तो ए डी सी ये वाला है, देख रहे हो। बस ये जो कोण जितना होगा उसका क्या हो जाएगा, ये खुद बोलोगे जी हाँ सर आधा होगा, ये जोड़ लेना नब्बे डिग्री, तो ये इसका कितना आधा पैंतालीस, समझ गए ना, बिल्कुल जनाब वैसे ही होगा। कोण ए ओ सी कितना साठ प्लस तीस है, नब्बे डिग्री, फिगर में देख सकते हो आप लोग। तो ए डी सी कितना उसका आधा हो जाएगा, तो ए ओ सी बटे दो कर देना, पैंतालीस बार में कट जाएगा, तो पैंतालीस डिग्री इसका आंसर हो गया। कोई दिक्कत नहीं बबुआ, कोई दिक्कत नहीं। चलो तीन नंबर सवाल तो दोस्तों आप लोगों का रचना का है, तो तीन नंबर तो कल ही बताएंगे हम। चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इसके दो भुज, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इसके दो भुजाएं अठारह और ग्यारह सेंटीमीटर है और परिमाप है बत्तीस सेंटीमीटर। काफी महत्वपूर्ण है, it is very very important question ये वाला है, तो इसको जरूर देख लो, एग्जाम में प्रबल संभावना इसके पूछने का। दो भुजाएं दिया हुआ है, क्या क्या देख लो, एक है आठ सेंटीमीटर, एक है ग्यारह सेंटीमीटर, तीसरा भुजा हमको नहीं मालूम, परिमाप हमको मालूम है ना, तो परिमाप लिख दिए बराबर बत्तीस सेंटीमीटर।
जब परिमाप बराबर लिख दिए तो परिमाप आपको पता है क्या होता है, A plus B plus C बटे में दो, सॉरी परिमाप होता है A plus B plus C, परिमाप मतलब सभी भुजाओं का जोड़, तीनों भुजाओं को जोड़ दिए बराबर बत्तीस, तो आठ है ए, ग्यारह है बी और सी तो ही मालूम, तो सी का सी लिख दिए, आठ और ग्यारह हो जाए उन्नीस, बत्तीस में से उन्नीस माइनस कर दोगे तो तेरह सेंटीमीटर सी निकल कर सामने आ जाएगा। लेकिन अभी काम खत्म नहीं हुआ, हम लोग को क्षेत्रफल निकालना है, उससे पहले एस निकालना होगा ना, क्योंकि क्षेत्रफल में तो भैया एस चाहिए। एस मतलब अर्ध परिमाप क्या होता है ये, या तो आप A plus B plus C by two कर दो, या तो आप A plus B plus C बटा टू करो, या फिर अर्ध परिमाप करो। क्यों? क्योंकि A plus B plus C मतलब ही तो परिमाप होता है ना, और जब परिमाप ही आपको दे दिया है तो उसका सीधा आधा कर देना, सीधा सीधी परिमाप का आधा कर दिया, परिमाप बटे दो, तो बत्तीस बटे दो सोलह सेंटीमीटर हो गया इसका अर्ध परिमाप। अब क्षेत्रफल बैठा दो, त्रिभुज का क्षेत्रफल under root S into S minus A into S minus B into S minus C, सबका वैल्यू बैठा देना। बाकी तो आप लोग तेज हो, आठ रूट तीस इसका, हाँ यहाँ पर देख लो कैलकुलेशन में, या घटाव करके तो आप लोग सोच लोगे, ये आठ को मैंने आठ के सोलह को मैंने क्या लिखा, आठ गुने दो, क्योंकि यहाँ पर आठ पहले से था, बस इतना तोड़ लेना, दो आठ में से एक आठ निकल जाएगा, बाकी और कुछ नहीं निकलेगा, दो पचे दस, दस या तीस अंदर में रह जाएगा, आठ रूट तीस सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चलो बढ़िया। पांच नंबर सवाल देखो क्या बोल रहा है, माध्य ज्ञात कीजिए। पांच नंबर में बोला है कि निम्न गोलों किया है इसके माध्य ज्ञात, माध्य मतलब प्रेक्षणों का योग परिप्रेक्षणों की कुल संख्या। तो सभी को जोड़ दो, जो भी संख्या दिया है देख लो इसको, ये सारा संख्या दिया है, तो माध्य बराबर ये फॉर्मूला याद रख लेना, जितने सारे प्रेक्षण दिया, प्रेक्षण मतलब ये सारा प्रेक्षण, प्रेक्षणों का योग बटे प्रेक्षणों की कुल संख्या, बस प्रेक्षण का योग सबको जोड़ दो, दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस जीरो प्लस एक प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार प्लस तीन प्लस, सर इतना जल्दी मत बोलिए यार, ये सब क्या हो, जल्दी वो धीरे बोलो। तो बटे में दस, कुल संख्या कितना देखो गिनो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, हो गया दस, अट्ठाईस बटे दस यानी कि टू पॉइंट एट आंसर हो गया। सात नंबर सवाल आप देख लो क्या बोला है प्रायिकता का, कि एक सिक्के को हजार बार उछालने पर, भाई साहब क्यों उछालोगे हजार बार, चलो सवाल है देखो, बारंबारता प्राप्त होती है, चित मिलता है चार सौ पचपन बार, पट मिलता है पाँच सौ पैंतालीस बार। तो प्रत्येक घटना की प्रायिकता अभिकल्पित कीजिए, यानी कि चित निकालने का भी प्रायिकता ज्ञात कीजिए और पट निकालने का भी प्रायिकता ज्ञात कीजिए। चलो भाई निकाल देते हैं। तो पहले देखो चित कितना बार है, चार सौ पचपन बार, पट कितना बार है, पाँच सौ पैंतालीस बार, कुल कितना बार हो रहा है दोनों को जोड़ दो, यानी कि हजार बार आ गया। प्रायिकता चिताने का तो लिख दो चिताने की संख्या बटे कुल संख्या, चित कितना बार आ रहा है चार सौ पचपन बटे हजार, काट देना इक्यानवे बटे दो सौ हो जाएगा, या फिर आप पॉइंट में भी लिख सकते हो जीरो पॉइंट फोर फाइव फाइव। पट निकालने की प्रायिकता, पट की संख्या बटे कुल संख्या, पट कितना बार है पाँच सौ पैंतालीस बटे कुल हजार, इसको आप जीरो पॉइंट फाइव फोर फाइव भी लिख सकते हो, या फिर काट देना एक सौ नौ बटे दो सौ आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? तो ये था दोस्तों आप सभी के लिए काफी महत्वपूर्ण सवाल, और इतना कर लोगे तो आप लोग का दो नंबर वाला सवाल बिल्कुल नहीं छूटेगा। दो गुने पाँच यानी कि दस नंबर आप आराम से पॉकेट में घर करके घर ले आओगे। ठीक है, चलो इंतजार करो, नेक्स्ट में और धाकड़ वीडियो आने वाला है। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इंस्टाग्राम में भी जल्दी से जुड़ जाना। चलो love you all, thank you, love you. अभी के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।